बात करते हैं राम सनेह घाट की, मैं हूँ अन्शु आप देख रहे हैं पर मात आवाजियों बाराबंगी जनपाद अंत्रगत तेहसिल राम सनेह घाट की उपजिला दिखा लेती ही अन्शु पटेल जिसके शिकायत अंकित सिंगल अब दिखाई तेहसिसदार से की थी मौकी के पहमाईश प्रशासन के निर्देश पर लेखपाल पुलिस बल की मौजूदगी में की गई जिसमें गाटा संखिया एक सोचार बटे शोन्य दशमलो शोन्य दो पार्च है जो अभी लेखा नुसार चक मार्ग अंकित है उप्त की पहमाईश पुलिस बल ग्राम प्रधान अन्य ग्रामिन मौजूद थे बतादे कि मौकी के पहमाईश प्रशासन के निर्देश पर लेखपाल पुलिस बल की मौजूदगी में की गई जिसमें गाठा संक्या 104 बटे शोन्य दशमलो शोन्य दो पार्च है जो अभी लेखा नुसार चक मार्ग अंकित है उप्त की पहमाईश पुलिस बल ग्राम प्रधान और अन्य ग्राम इन मौजूद थे ये प्रकरण कई दिनों से चल रहा था जब ये प्रकरण अब्दिला धिकारी रामसनी घाट दिव्यान शो पटेल के समक्ष पहुचा तो उन्होंने हलका राजा से लेखपाल से पहमाईश करने का नदेश दिया जिसमें हलका लेखपाल वकानून गो वपलस्तीम के साथ पहमाईश के गई रामदेव पुतर स्वरूप को कहा गया कि वो आप ग्राम समाज के भूमे पर अवैश तरीके से काबिज हैं जो के नियम विरुद है अगर ग्राम समाज के जमीन से अवैश कब जा नहीं हटाते तो आपके विरुदिक करनूनी कार्रवाई की जाएगी परमार्तावार्ज रामसरीघाट से भक्तिमान पांडी की रिपोर्ट खवाद जमीन में रहा और ग्राम समाज जमीन में अवैश निर्मार भी किये उनका अवैश कामर किये हैं गलहरा भी अटकामर किये हैं काल अटकामर किये हैं रामदेव